हेलो गाई वेलकम बेक तो माई चैनल आज में फिर हाजी रहे हो एक नए वीडियो के साथ आज की इस वीडियो हम बात करेंगे जो MCC पैनल में जो बसबार होता है Incomer बसबार, Outgoing बसबार, Z-Link ये सारे बसबार के बारे हम बात करेंगे तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये MCC पैनल है, जो एक Incomer और चार Outgoing गए है तो मैं ये आपको जो दिखा रहे हैं, ये Front View जिसमें से ये एक Incomer 1 है याने कि MCC पैनल का जो Incomer Side है, ये Incomer Part है आगे चलेंगे फिर जो Next Part है, ये Outgoing Segment 2 याने की Outgoing Part 1 हो या Segment 2 है, लेकिन Outgoing का ये Part 1 है फिर आगे जिसमें आपको दिखाना जा रहा है, ये जो Part है, ये Part Number 2 है याने कि Outgoing Panels जो भी है, इसका एक Part 2 है, और Next जो दिख पा रहे हैं, ये मेरा Part 3 है Outgoing, MCC Panel का Outgoing Part 3 है, और आगे जो Next, Last One जो है ये Part 4 है तो इस तरह मेरे पास चार Outgoing और एक Incoming, टोटल पांच कमपार्टमेंट में ये बसबार के साथ एड़ करके ये बना हुआ है ये मेरा MCC Panel है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, Front View उसका ऐसा दिख रहा है जैसे मैं इसका Back में जाता हूँ तो सबसे पहले ये मेरे बसबार देखता है, इस तरह ये मेरा Blue Phase का Incoming बसबार है उसके Just Bugle में अब ये है Yellow Phase का और उसके Just Bugle में ये है Red Phase का बसबार है तो टोटल R, Y and B त्री Phages में डिवाइड किया गया है और ये Incoming बसबार है और इससे Breaker को जाता है और ये जो आपके सामने में जो देख पा रहे हैं ये Wire ये CT and PT के लिए जाता है यानि की Current Transformer and Voltage Transformer जो की Protection में काम करते हैं और Monitoring में काम करते हैं ये सारे इसके थुरू में Add करके Just फिर Breaker यानि की ACB के Outgoing हो करके जैसे कि आप यहां देख पा रहे हैं जो ब्लेक वन जो उपर में दिख रहा है ये Outgoing बसबार है जो ब्रेकर से निकल करके Outgoing के लिए जा रहा है और ये Verticals बसबार जा करके फिर वो Horizontal यानिकी Z-Link की थुर कर रहा हूं और बेक भी में ये बसबार है तो ये बसबार आप देख पा रहे हैं अलाए अगला अगला कंपार्टमेंट का अलाए डिवाइट कियागा इस तरह करके एक फुल कंपार्टमेंट ये बसबार दिखाया है Outgoing के साथ साथ Incoming पैनल्स का Thank you for watching मैं चैनल